हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे शीतला अष्टमी का वीडियो। दोस्तों, ये हमने वीडियो बनाया था दो दिन पहले, तो अभी तक हम इसको पोस्ट नहीं कर पाए थे। आज हम आपके साथ ये शेयर करेंगे। तो देखिए बच्चे सारे लगे हुए हैं, बच्चे आए हैं घूमने हमारे यहाँ। ये सब मामा के घर पे हैं और ये सब अपने अपने काम में लगे हुए हैं। बड़ा आनंद आ रहा है इन लोगों को, खेल रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं और साफ़ सफाई में भी लगे हुए हैं। कोई कहता है हम ज़्यादा साफ़ करेंगे, कोई कहता है हम ज़्यादा साफ़ करेंगे। और ये देखिए, ये हमारे ननंद का बेटा है, इनको भी बड़ा मज़ा आ रहा है। सफाई कर रहे हैं, दरवाज़ा साफ़ कर रहे हैं क्योंकि शीतला अष्टमी की पूजा होने वाली है। हम सब लोग तैयारी में लगे हुए हैं। हमारा खाना बन रहा है और हम बना रहे हैं गुलगुले। गुलगुले के लिए हम आटा बना रहे हैं दोस्तों। ये हमारे यहाँ मीठा आटा जो होता है उसको अच्छे से मिक्स किया जाता है, फेंट लिया जाता है और थोड़ी देर तक इसको रखते हैं तो बढ़िया से गुलगुले बनते हैं फूले फूले से। और हमारा हलवा भी पक रहा है। हमने रवे का हलवा बनाया है, ये सूजी है तो सूजी का हलवा हमने बना लिया है क्योंकि माता जी को भोग लगाया जाता है अष्टमी के दिन। तो ये सारी तैयारी पूजा की ही चल रही है। अब हमारे गुलगुले भी बनने शुरू हो गए हैं। हमारे यहाँ ऐसे ही शीतला अष्टमी पे भोग बनाया जाता है दोस्तों। गुलगुले बनते हैं, पूड़ी बनती हैं, हलवा बनता है, सभी चीज़ें बनाई जाती हैं और माता जी को मंदिर में ले जाकर भोग लगाया जाता है। बहुत अच्छा लगता है। ये पूजा होली के आठ दिन बाद होती है। आठवें दिन जब शीतला अष्टमी होती है उसी दिन ये जो भोग होता है बनाया जाता है, माता जी को भोग लगाया जाता है। बहुत अच्छा लगता है। गर्मियों के दिनों में ही ये पूजा पड़ती है। तो सुबह सुबह हम नौ बजे ये सारे काम कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं। जो हमारा खाना है बन रहा है। तो ये सुबह सुबह की हमारी तैयारी है। अभी हम तैयार नहीं हुए हैं, बस नहा के आए हैं और हम अपने भोग बनाने में लग गए हैं दोस्तों। गुलगुले भी हमारे पक चुके हैं। गुलगुले कुछ इस प्रकार से बनाए जाते हैं, आप लोग देख सकते हैं। ये गोल गोल हमने आटे के बनाए हैं और हम इसको रिफाइंड में फ्राई कर रहे हैं। आप चाहें सरसों के तेल में भी फ्राई कर सकते हैं, देसी घी में भी फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने देसी घी नहीं लिया है, हमने रिफाइंड लिया है और रिफाइंड से हम बना रहे हैं। आप लोगों के यहाँ ये पूजा कैसे होती है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
सारा जो हमारा भोग था माता जी का भोग पर सारा बनकर तैयार हो गया है। अभी हमें पूड़ियाँ बनानी है, हम फटाफट पूड़ियाँ भी बना लेते हैं और फिर मंदिर जाएंगे और मंदिर में भोग लगाएंगे। मंदिर का पूरा वीडियो हम आपके साथ शेयर करेंगे, आप सभी लोग हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी करना। पूड़ी भी हमारी लगभग बन चुकी है। माता के भोग के लिए हम पूड़ी, हलवा, ऐठी गोईठी, गुलगुला ये सारी चीज़ें ले जाते हैं और चावल का पीठा भी बनाया जाता है। दोस्तों हमने चावल को पीस लिया है, फूल ले लिए हैं और आटे का दीपक भी हमने बनाया है। ये देखिए हमारा दीपक भी रखा हुआ है, आप देख सकते हैं साइड में हमने आटे से बनाया है देसी घी का दीपक। और अब हम पूरी तरह से तैयार हो चुके हैं, अब हम मंदिर जाएंगे और माता जी को भोग लगाकर आएंगे। मंदिर में बहुत सारे लोग सुबह सुबह से ही पूजा कर रहे हैं। हमारे घर के बाहर से ही रास्ता है मंदिर जाने का, तो सभी औरतें जा रही हैं, सभी महिलाएं आई। ये देखिए हम मंदिर भी आ गए हैं। ये हमारे गांव का मंदिर है, यहीं पर शीतला माता की पूजा की जाती है। पूरे गांव की महिलाएं यहाँ पर पूजा करने आती हैं। अगल-बगल के जितने भी जितने भी लोग यहाँ पर रहते हैं, शीतला अष्टमी के दिन सभी लोग यहीं पे पूजा करने आते हैं। तो अभी दस बजे हैं और देखिए कितने सारे लोग यहाँ पर आके पूजा करके जा चुके हैं। और हम आए हैं, हमारे बाद भी बहुत सारी महिलाएं हैं जो कि आई हुई हैं, क्योंकि ये मंदिर हमारा बहुत पुराना मंदिर है। ये जो आप माता जी की प्रतिमा देख रहे हैं, ये नीम के पेड़ पे थी माता जी, बाद में ये सब बना लिया गया है अच्छे से। यहाँ पे इनका मठ बनाया गया है, लेकिन पहले इनका मठ नहीं था। ये बहुत पुराना मंदिर है और जो भी मूर्तियां हैं मंदिर में वो सब बाद में स्थापित की गई हैं। लेकिन ये जो माता जी की पिंडी रूप में माता जी यहाँ पर स्थापित हैं, ये बहुत पुरानी है। तो शीतला अष्टमी की पूजा जो होती है, हमारे गांव समाज की जो पूजा होती है, सब लोग यहीं पे करते हैं। ये जो माता जी पिंडी में हैं, इन्हीं के सब लोग पूजा करते हैं। और जो भी आपको बड़ी-बड़ी सी मूर्तियां दिखाई देंगी मंदिर में, ये सारी मूर्तियां स्थापित की गई हैं बाद में। तो शीतला अष्टमी की पूजा मेन इन्हीं की होती है। इनको हम लोग कामादेवी माता के नाम से जानते हैं। कामादेवी माता का मंदिर है और शीतला अष्टमी की पूजा भी हम लोग यहीं पे करते हैं। यहाँ पे माता जी को जल चढ़ाया जाता है। जल चढ़ाने के बाद दीपक जलाया जाता है। दीपक जब जल जाता है उसके बाद माता जी की माता जी को भोग वगैरह लगाया जाता है, धूप दीप किया जाता है इनका। और जो चावल का पीठा बनाकर हम लोग ले जाते हैं वो माता जी के मंदिर के बाहर हाथ से थापे लगाई जाती हैं दोस्तों, कुछ इस तरह से जैसे हम लगा रहे हैं यहाँ पर।
ऐसे ही थापे लगती हैं, माता जी को थापे लगाई जाती हैं। उनके जो मंदिर का बाहर का एरिया होता है वहाँ पर भी हाथ से थापे लगाई जाती हैं। और ये पूजा बहुत ज़रूरी होती है। होली के आठवें दिन वाली ये घर की परिवार की सुख समृद्धि के लिए की जाती है। ऐसी मान्यता है कि इस पूजा को करने से जो भी गर्मी में होने वाले रोग हैं, जैसे चेचक वगैरह होती हैं, तो छोटी माता बड़ी माता ये सारे रोग नहीं होते हैं। पेट को शांति मिलती है इस पूजा को करने से, तो इसीलिए ये सभी लोग करते हैं पूजा शीतला अष्टमी की। इसका बहुत महत्व होता है दोस्तों। चावल का पीठा लगाने के बाद माता जी को सिंदूर भी लगाया जाता है। जहाँ जहाँ पे पीठा लगाते हैं उसी उसी जगह पे सिंदूर का टीका भी लगाया जाता है। और माता जी को भोग भोग लगाकर फिर मंदिर में जितने भी देवी देवता होते हैं सब की पूजा की जाती है, सबको भोग लगाया जाता है। अभी हम आपको बड़ी माता भी दिखाएंगे जो कि प्रतिमा के रूप में है, मूर्ति के रूप में है। वो बड़ी माता है, बहुत बड़ी सी मूर्ति है माता जी की मंदिर में। लेकिन हमारी जो शीतला माता है वो वही पिंडी वाली माता है जो मैंने आपको दिखाया है। और ये देखिए, ये भी कामाख्या माता है। ये इनकी मूर्ति के दर्शन है और वो हम आपको पिंडी के दर्शन कराए थे दोस्तों। ये देखिए, ये दुर्गा माता है जो मंदिर में स्थापित हैं। नवरात्रि में यहाँ बहुत धूमधाम होती है, बहुत धूमधाम से लोग यहाँ नवरात्रि मनाते हैं, भजन कीर्तन खूब होते हैं। ये राम जी हैं, राम लक्ष्मण सीता, और ये देखिए साईं बाबा हैं। तो हम सब जगह पे पूजा करेंगे और भगवान भोलेनाथ को भी हम भोग लगा देंगे, इनको भी जल चढ़ा देंगे। पूरी विधिवत इनकी भी हमने पूजा की है। जितने भी भगवान मंदिर में हैं, बहुत सारे देवी देवता हैं मंदिर में, सबकी हमने पूजा आराधना कर ली है। क्योंकि यहाँ पर जब भी पूजा कोई भी करने आता है, किसी भी भगवान की पूजा करनी होती है, तो यहाँ पर सबकी पूजा की जाती है दोस्तों। ये हमारे गांव समाज का मंदिर है, तो यहाँ पे पछुआ बाबा भी हैं। तो ये पीछे का है पछुआ बाबा, जिन जहाँ माता जी के चरणों में जो जल चढ़ता है वो निकलता है, तो वहाँ पर भी पूजा की जाती है। और ये नीम का पेड़ है, नीम के पेड़ पर भी सभी लोग पूजा करते हैं। यहाँ पर कुछ पत्थर छोटे-छोटे से रखे हुए हैं जिनकी भी पूजा आराधना की जाती है। नीम के पेड़ पे भी जल चढ़ता है शीतला अष्टमी के दिन, तो यहाँ पर बहुत सारी महिलाएं पूजा करती हैं। हमने भी पूजा कर ली है और अब हम जाएंगे तो घर पर भी हमको पूजा करनी रहेगी दोस्तों। ये हमारा घर का मेन गेट है, तो मेन गेट पर भी हम चावल के जो पीठा रहता है उसकी थापे लगानी रहती हैं, तो हम मेन गेट पे पांच पांच थापे लगाएंगे। थापे उसी तरह से लगती हैं, पहले चावल का पीठा लगाया जाता है और बाद में सिंदूर लगाया जाता है।
ये प्रथा बहुत दिनों से चली आ रही है और सारी महिलाएँ इसी तरह से करती हैं। पहले मंदिर में पूजा करती हैं, फिर उसके बाद घर के, घर का जो मेन गेट होता है वहाँ पर पूजा की जाती है। और यहाँ पर भी भोग वोग लगाया जाता है। तो हमने कंडे की आग बनाई है, कंडे की आग में ही हम भोग लगा देंगे। आप लोग देख सकते हैं, इसको हमारे यहाँ अगियार भी कहते हैं। तो ये हमारा अगियार जो होता है ये घर के बाहर किया जाता है। आप चाहें तो घर के गेट के अंदर भी कर सकते हैं, लेकिन हमने घर गेट के बाहर ये पूजा की है। ये पूजा होने के बाद हम अपने घर के मंदिर में भी पूजा कर लेंगे दोस्तों। इसी तरह से हमारे यहाँ अष्टमी की पूजा की जाती है, शीतला अष्टमी की पूजा। तो हमारी शीतला अष्टमी की पूजा आपको कैसी लगी, आपके यहाँ पूजा किस तरह से होती है, मुझे कमेंट करके बताना। वीडियो अगर पसंद आई हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक भी करना, शेयर करना। हमारी वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हम आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी लोग खुश रहें, अच्छे रहें, मस्त रहें और हमारे वीडियो देखते रहें।